जल्व तेरा जल्वा जल्वा अभीम तेरा जल्वा जल्वा तेरे जैसा कोई नहीं है तेरे जैसा कोई नहीं है बीर और बल्व जल्व तेरा जल्वा जल्वा नमस्कार इस समय हम प्रयाग राज मुपस्तित हैं हमारे साथ में तारकेश्वर राव टंडन जी हैं जो लगातार मिशनरी गीत की मात्यम से मनुआधियों को जलाते रहते हैं और एक शेख गाना निकालते रहते हैं जो मनुआधियों को मुपर तमाचा मानने का काम करते हैं चाहिंअ उनका मन का करने के कोसिश करेंगी कि कहा से उनका मन बना गाना गाने का और तमाम बात है तो अज प्रयाग राज में उनका आगमन हुआ है तो सर कप से आपका यह प्रोग्राम चल रहा है काकरम का इस सिंगर लगा सबसे पहले ता आप सभी को मेरा साधर जैवह नमो गुद्धा है और हम बचपन से गाना गाते हैं का बचपन से गाते हैं और पहले मैं कुछ और गाया बजाया करता था जब मिसन का घ्यान 1 नहीं था तो बहुत कुछ तरीके के गाना गाते थे लेकिन आने वाले समय में जब तो हमने बाबा साहब का एक जीवन संगर्स किताब है जीवन परिचे तो उसको हमने पढ़ा और पढ़ने के बाद हमें एह सास हुआ कि हमको हम कर का रहे हैं और हमें करना का चाहिए तो मैंने देखा है अपने समाज के लिए गाउं गाउं चलके यूपी विहार ज़र खंड नेपाल जहां भी जाना पड़ता है जा जाके बाबा साहब के बातों को मानिवर साहब की बातों को बताया जाता है समझाया जाता है कुछ हम बताते हैं कुछ लोगों बताते हैं बाबा साहब के मिसन को कुछ हम बढ़ाते हैं कुछ हो लोग बढ़ाते हैं यही प्रक्रिया कारण है कि जैसे हम लोग बनावटी गाना नहीं गाते हैं हमने जो ईतिहास गाता है यह हम लोग इतिहास गाता है, इसका रीजिन यह है कि बाबा साब के संवीधान से जो जो हम लोग पाते हैं, वही अपने भोजण समाज को लटाते हैं, ऐसा नहीं कि मन गढ़न्त हम लोग जो इतिहास में पाते हैं, आज भी जो हम लोग बोलते हैं, गाते हैं, वो सब एतिहासिक है, आज भी उठा कर पढ़ सकते हैं जो हमारे महापूर्सों ने अपने कलम से, विचारों से नमाजा है, तो बहुत सारे गानों को हमने गाया, जिसमें अगर कोई दरोगा है, कोई टियम है, कोई एस्पी है, के लिए मैंने गाना गाया था साच का हतानी जागल भगिया हमार एक थानेदार की अवरत है वो बाबा साहब के मिशन को समझी संभिधान को समझी तो वो कह रही है अपने पती से साच का हतानी जागल भगिया हमार भिमजी तो हरे चलते पियवा हमार भैले थानेदार भिमजी तो हरे चलते बलमूह हमार भैले थानेदार और एक गना अमारा बहुत ज्यादा पापलर हुआ था जेही लिखल भारत के सुंदर विधानमा आहम बहुजान हमर्बा बारत नमा काफी सारी वीडियो जो है मूवी के तरह आती है आपने मूवी बना है मैंने देखा है उसको तो पर काफी अच्छा लगा और लोग को देखने भी अच्छा लगता है तो मुवी बनाने के लिए देखिए सबसे बड़ी बात है कि सोशल मीडिया से हमारा समाज जो है टीबी और मोबाइल फिलिम गानों को देखने का सोखिन है तो मैंने सोचा कि मुख से बताने से अच्छा कि कुछ ऐसा सिस्टम बनाए कि उसको आनंद भी आए और ग्यान भी आए दोनों आए तो हम लोग गाना गाते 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 बीडियो के माद्यम से आडियो के माद्यम से और आडंबर के मैंने फिल्म बनाया था कि भगवान और इंसान उस मोभी का नाम है भगवान और इंसान तो बाबा साहब को इंसान से नवाजा हमने जो और दूसरे बिदा के लोग भगवान को मानते हैं तो उनको मैं भगवान से नवाजा कि भगवान और इंसान में कितना का परक है तो उसको मैंने तरासा तो इसलिए मैंने सोचा कि इस गाने को इस फिल्म को उस फिल्म में मैंने बहर का रोल किया है बहरे का इसलिए कि मेरा समाज एक बार में नहीं समझता है जान बुझ के बहर बना कि एक बार कोई बोलेगा तो नहीं समझूगा दूसरी बार बोले तो जरूर समझ जाओंगा तो मेरा समाज एक बार में नहीं समझेगा दूबेर में नहीं कि तिसरा बार में जरूर समझ जाता है तो इस सोचल मीडिया की हिसाब से और गाने की हिसाब से हम अपने समाज को अच्छा निर्देश अच्छा विचार देने का प्रयास कि हम गाना पूर चाहते हैं और दर्शकों को सुनाना चाहते हैं वह हिंदी में होना चाहिए और आप कहते हैं अगर तंडन अगर सुस्त हो जाए तो जैभीम बोल दिजिए चार्ज हो जाएगा अच्छा जैभीम के नाम से तो देखिया 20 वका सबसे प्यारा नाम जैभीम विश्व का सबसे प्यारा नाम जै भीम कांसी राम समझ रहे हैं तो सौंग हमारे बहुत हैं मैंने अभी वो गाना गाया था जल्वा जल्वा भीम तेरा जल्वा जल्वा तेरा जल्वा जल्वा अभीम तेरा जल्वा जल्वा तेरे जैसा कोई नहीं है तेरे जैसा कोई नहीं है बीर और बल्वा जल्वा तेरा जल्वा जल्वा अभीम तेरा जल्वा जल्वा तेरी राह को कांसी राम साहब ने अपनाए असाइकल पे सवार होके पहुजन तेरी राह को कांसिराम साहब ने अपनाए और साइकल पे सवार होके बहु जन बनाए, हम सब मिलके पुरा करेंगे भीम तेरा कारवा जल्बा तेरा जल्बा भीम तेरा जल्बा जल्बा कि आज हम लोग इतने स्वास्त मजबूत और बोलने को चलने को तरीका बावा साहब से मिला है हमिए आप लोगों ने देखा जिस तरह से तरकिश्वार अठंडरन जी समाजी करांती को लेकर गाने के रूप में लगातार नय नय गाने निकाल रहे हैं